पब्लिक टीवी आपकी आवाब स्वास्ते विभाग की लापरवाही के चलते इमर्जेंसी वार्ड में भरती मरीज की चान चली गई परिवार ने आरोप लगाया कि आक्सीजन और इलाज समय पर नहीं मिलने की वजह से उसकी चान चली गई है आपको बता दें कि जला अस्पताल के इमर्जेंसी वार्ड में भरती मरीज की इलाज के दौरान मौत हुई है जिसके बाद परिजनों ने अस्पताल प्रशासन पर लापरवाही का आरोप लगाया थाना भूचपूर इलाके के खानपूर निवासी रमेश को परिजनों ने आज सुबह अस्पताल में इलाज के लिए भरती कराया था परिजनों का आरोप है कि सुबह 8 बजे से दोपहर तक उनके मरीज को कोई भी इलाज नहीं दिया गया जिसके कारण उनके मरीज की लापरवाही के चलते मौत हो गई मौत की सुचना पर परिजनों के सबर का बांध तूट गया और उन्होंने अस्पताल के खिलाफ मूर्चा खुलते हुए कई गंभीर आरोप लगाए जिलास्पताल के इमर्जनसी वार्ड का पूरा मामला बताया जा रहा है लए भी और कोई टीटमेंट उनको नहीं दिया गया को इंजेक्शन नहीं दिया गया और अब उनकी जब डेट होने को आई है आखिरी साथ उन्होंने लिए तब में चलाया हूं कि आपके लिए फॉन करवाया है तब जाके लोग भागें तो अक्सिजन लगाए विर्कुल डेट बॉडिप ऑक्सिजन लगानी शुरूती है लोगी जी ने पूरी ऐसी छूड दे रखी है कि कोई भी काम मत करो कोई सब मज़े से हैं आप किसी घरीपी कोई नहीं सुनता ह कि मैं चाहूंगा मेरे पिताजी की डेट हुई तो हुई कोई भी गरीब आदि नहीं आये उसको समय से इस्टाप को इसना टेट कि आ जाया हुस्पिटल के कि वो समय से उसको ट्रीटमेंट दें चाहां उसका कोई बारिस है या नहीं है जीवन बचाने के लिए भगवान मा आने आता डोक्टर को पर यहां तो भगवान नहीं राक्षस हैं पब्लिक टीवी आपकी आवाद